सब्सक्राइब करें मेरे चानल शिपरा जोशी को और बेल बटन पर क्लिक करें लेटेस्ट रेसिपी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आप भी जटपट बन जाने वाला लेकिन हेल्दी और टेस्टी सा नाश्टा ढून रहे हैं तो बस परफेक्ट वीडियो पर क्लिक कर दिया है आपने इसे पूरा एंड तक जरूर देखिएगा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी और मटर का बहुत ही कम तेल में बना स्वादिश्ट नाश्टा जो काफी फिलिंग है और जल्दी से बन भी जाता है इसे एक बार नाश्टे में खा लीजे बहुत देर भूक नहीं लगेगी आपको पेट भरा रहेगा इसी कारण बच्चों को देने के लिए भी एक काफी अच्छा आप्शन है चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले हम एक बोल में लेंगे एक कप सूजी इसमें आप एड़ कीजिए आधा कप दही और आधा टी स्पून नमक मिला देते हैं इनको अच्छे से फिर थोड़ा सा पानी आड़ कर दीजे उपर से ताकि बैटर हलका सा पतला हो जाए ये देखिए इस तरह का अब हम इसे ढखक कर आदा घंटे के लिए सेट होने को छोड़ देंगे चलिए तब तक स्टफिंग तयार कर लेते हैं इसके लिए हम गैस को मीडियम फ्लेम पर सेट करके एक पैन रखेंगे और उसमें डालेंगे एक चमच तेल तेल गरम हो जाने पर आप डालिए आधा टी स्पून जीरा और जैसे ही जीरा इस तरह तड़कनी लगेगा हम इसमें एक मीडियम साइज का बारी कटा हुआ पैस डाल देंगे मिला कर एक मिनट के लिए भून लीजिए इसको इसके बाद हम एड़ करेंगे एक बारी कटी हुई हरी मेर्च और आधा टी स्पून जिंचर गार्लिक पेस्ट मिला देते हैं इनको फिर आप डालिए एक कप मटर के दाने मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर यूज किये हैं सर्दियों का मौसम आने वाला है ऐसे में हरे हरे फ्रेश मटर खूब मिलेंगे अब तो ये वाला नाष्टा आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा वैसे अगर आप चाहें तो यहाँ पर फ्रोजन मटर भी यूज कर सकते हैं इनको दो मिनिट पकाने के बाद हम आड़ करेंगे मसाले जैसे की एक तिहाई टीस्पून लाल मिर्ज पाउडर एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर आधा टीस्पून धनिया पाउडर एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला पाउडर और एक चौथाई टी स्पून नमक इनको मिलाकर एक मिनिट के लिए और भून लेंगे हम इसे फिर आप आखिर में आड़ कीजिए दो चुटकी हींग बहुत ही अच्छी खुश्बू आएगी इसे वैसे ये बिलकुल आप्शनल है अगर आपको पसंद नहीं है तो स्किप्ट कर दीजिएगा इसे देखिए कितने चटपटे मटर बनकर तयार हुए हैं अब हम ग्यास बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने को छोड़ देंगे आट-दस मिनिट के बाद जब इनका टेंपरेचर नॉर्मल हो जाए तब आप एक मिक्सर जार में डाल कर पीस लीजिए इनको पीसने के बाद ये देखिए इस तरह का मिक्सर तयार होगा इनका अब हमने जो सूजी का गोल सेट होने के लिए रखा था वो भी बिलकुल तयार है यहाँ हम इसमें आड़ करेंगे एक चौथाई टी स्पून इनो पाउडर और मिला देंगे इसे अगर आप चाहें तो इसकी जगह इतनी ही कौन्टिटी में बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं यहाँ पर इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि इनो पाउडर डालने के बाद हमें इसे ज़ादा देर नहीं रखना है तुरंत ही नाश्ता तयार कर लेना है इससे यह देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए फाइनली इसकी चलिए अब नाश्ता तयार करने के लिए हमें ग्यास को लो फ्लीम पर सेट करके एक तवा रखना है और उस पर ब्रश की मदद से इस तरह हलका सा तेल लगा देना है अब आप सूजी वाले घोल को बड़े चमच में लीजिए और इस तरह तवे पर गोल शेप में स्प्रेड कर दीजिए इसके बाद हम एक चमच मटर का मिक्शर हाथ में लेंगे और इस तरह रफली ऐसे एक टिक्की की शेप दे देंगे इसको इसको आप रखिए बीच में और फिर थोड़ा और सूजी का बाटर लेकर ऐसे कवर कर दीजिए जादा मोटा लेयर नहीं बस पतला सा स्प्रेड कीजिएगा ताकि ये अच्छे से कवर हो जाए वरना ये अंदर से कच्चा रह सकता है थोड़ा और तेल डाल देंगे हम उपर और साइड में 10 से 15 सेकेंड एक तरफ से सिख जाने के बाद आप इस तरह दो चमच लेकर पलट दीजिए इसको देखिए मैंने आपके सामने पलटा है बहुत ही आसानी से हो जाएगा ये कोई दिक्कत नहीं आएगी तेल थोड़ा सा और लगा देते हैं उपर ताकि ये बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी सिखे पलट कर देखते हैं ये देखिए दूसरी तरफ से भी बढ़िया सिख रहा है ऐसे ही पलट पलट कर आप दौनों साइड से अच्छे से से शेक लीजिए इसको दो ही मिनिट में बन कर तयार हो जाएगा ये इसी तरह हम सारे पीसिस तयार कर लेंगे बहुत ही सिंपल सा तरीका है बस तवे पर हलका सा तेल लगा कर पहले सूजी का बैटर स्प्रेड करना है फिर मटर के मिक्स्चर की टिक्की बना कर उसके बीच में रखनी है और उपर से और सूजी का बैटर लगा कर उसे कवर कर देना है थोड़ा सा और तेल लगा कर दौनों तरफ से इसे अच्छे से से शेक लीजिए और हमारा मज़ेदार नाश्ता बन कर तयार है चलिए एक पीस को कट करके भी दिखा देती हूँ मैं आपको देखिए कितना फ्लफी बना है ये काटने से ही पता चल जाता है बिल्कुल सिंपल घर के मसालों से बना ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है ये देखिए मटर की फिलिंग कितनी अच्छी दिख रही है अंदर ट्राइ कीजिएगा एक बार खाकर मज़ा आजाएगा आपको बनाने में बहुत ही आसान है कम महनत लगेगी और काफी समय तक आपका पेट भरा रहेगा तो जल्दी से बना कर देखिए और अपना फीडबैक मुझे कमेंट करके बताईए आपके प्यारे प्यारे कॉमेंट्स बढ़कर मुझे सच में दिल से बहुत खुशी होती है साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ थांक्यू फॉर वाचिंग